Hello guys what's up this is Rishabh Jain और यार आज हम लोग करने वाले हैं आपकी बुक का चैप्टर the Black Aeroplane. तो यार बहुत ज़्यादा इंटरेस्टिंग चैप्टर है। इसकी जो एंड है ना वो एक मिस्ट्री में छोड़ रखा है, तो हमें खुद एडजस्ट करना पड़ेगा कि आखिरकार एंड में क्या हुआ होगा। ओके, तो यार बेसिकली सबसे पहले मैं आपको इसका थीम समझा देता हूँ कि इसकी स्टोरी लाइन क्या है। तो यार जो नरेटर है ना, उनका एक प्राइवेट जेट है और वो फ्रांस से इंग्लैंड जा रहे हैं अपने घर, अपने जेट में। उनके जो जेट है उसका नाम है Dakota. Okay, old Dakota aeroplane use किया गया है, ठीक है, बुक में। तो वो जो है अपने घर इंग्लैंड वापस जा रहे हैं और वो बहुत ज़्यादा खुश है क्योंकि रात का समय है, बहुत ज़्यादा खुश हैं। और वो बेसिकली क्या होता है, रास्ते में उन्हें कुछ स्टॉर्मी क्लाउड्स मिलते हैं और वो उसमें फंस जाते हैं और फिर बाहर कैसे निकलते हैं वो उसमें, ये इसमें हम देखेंगे आगे। तो यार शुरू करते हैं। यार कहानी की शुरुआत इसी के साथ होती है कि जो नरेटर है वो अपने ओल्ड डकोटा एरोप्लेन में बैठकर अपने घर जा रहे हैं फ्रांस से इंग्लैंड, और वो बहुत ज़्यादा खुश हैं। रात का समय है और वो बहुत खुश हैं। क्यों हैं खुश? क्योंकि यार वो अपने घर को ना बहुत समय से बहुत ज़्यादा मिस कर रहे थे और वो इंग्लिश ब्रेकफास्ट को भी अपने घर के इंग्लिश ब्रेकफास्ट को भी बहुत ज़्यादा मिस कर रहे थे। तो अब उन्हें वो इंग्लिश ब्रेकफास्ट मिलेगा और अपनी फैमिली से मिलने का मौका मिलेगा। और वो ना ड्रीम देख रहे हैं, किस बारे में ड्रीम देख रहे हैं? अपनी ओल्ड हॉलीडे के बारे में, कि जो उन्होंने अपनी हॉलीडे बिताई उसके बारे में ड्रीम देख रहे थे और ब्रेकफास्ट के बारे में, इंग्लिश ब्रेकफास्ट के बारे में ड्रीम देख रहे थे। तो इससे ये पता चलता है यार कि अपने इंग्लिश ब्रेकफास्ट को एक्चुअल में बहुत ज़्यादा मिस कर रहे हैं, ठीक है। तो बेसिकली होता क्या है कि ये पेरिस के करीब आ जाते हैं और ये अपने प्लेन से पेरिस कंट्रोल टावर में कॉल करते हैं। सबसे पहले तो ये टाइम देखते हैं, तो क्या टाइम हो रहा होता है, वन थर्टी ए एम, यानी कि रात के डेढ़ बजे हैं। अब बुक में यूज़ किया है मॉर्निंग, तो यार कंफ्यूज मत होना क्योंकि मॉर्निंग का मतलब यार one thirty A M morning के ही होते हैं, लेकिन हम रात के बोलते हैं, एक्चुअल में तो आधी रात ही होती है डेढ़ बजे, ठीक है। तो ये पेरिस कंट्रोल टावर में कॉल करते हैं और बोलते हैं, जैसे मतलब एरोप्लेन में पायलट बोलते हैं कि Paris control tower D S zero eight eight है, ओवर, ओके। तो पेरिस कंट्रोल टावर से इन्हें ये रिप्लाई आता है कि आपको अपने प्लेन को 12 डिग्री वेस्ट में मूव करना है इंग्लैंड के लिए। तो ये वैसे ही करते हैं, अपने प्लेन को मूव कर लेते हैं और फिर सीधे सीधे चलते हैं। अब बेसिकली होता क्या है, पेरिस जो है डेढ़ सौ किलोमीटर पीछे छूट जा छूट जाता है और आगे ये देखते हैं यार बहुत बड़े बड़े क्लाउड्स है, बहुत बड़े बड़े काले ब्लैक माउंटेन्स की तरह स्टॉर्मी क्लाउड्स है, तूफानी बादल। अब ये उन्हें देखकर जो है चौंक जाते हैं, ठीक है। पेरिस डेढ़ सौ किलोमीटर पीछे छूट चुका है। अब इनके पास यार देखो बेसिकली जो प्लेन है ना वो ऐसे क्लाउड्स के ऊपर से तो जा नहीं सकता, ये इम्पॉसिबल था उनके लिए, ओके। और उनके पास फ्यूल बहुत ज़्यादा कम था, इतना ज़्यादा फ्यूल नहीं था कि वो जो है क्लाउड्स के चारों तरफ से घूम के निकल जाए, ओके। तो इनके पास दो ही रास्ते थे, या तो वो पेरिस वापस जाए या फिर रिस्क लेकर क्लाउड्स के अंदर चले जाए, स्टॉर्मी क्लाउड्स के। और ये ऐसा ही करते हैं बेसिकली, ये रिस्क लेकर क्लाउड्स के अंदर चले जाते हैं। क्यों चले जाते हैं, क्यों लेते हैं रिस्क? क्योंकि इसके दो रीज़न है यार। एक तो वो अपनी फैमिली को बहुत ज़्यादा मिस कर रहे होते हैं, होम सिक हो चुके हैं। होम सिक का मतलब बहुत दिनों से घर से दूर रहने की वजह से घर जाने का इन्हें बहुत ज़्यादा मन कर रहा है।
और दूसरा यार कि ये अपने इंग्लिश ब्रेकफास्ट को बहुत ज़्यादा मिस कर रहे हैं। इंग्लिश ब्रेकफास्ट बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, ठीक है, याद रखना है। उसे बहुत ज़्यादा मिस कर रहे हैं, इसलिए रिस्क लेकर उसके अंदर घुस जाते हैं क्लाउड्स के अंदर। अब घुस तो जाते हैं यार बिना सोचे समझे, लेकिन जैसे ही घुसते हैं चारों तरफ यार सब कुछ इन्हें ब्लैक ब्लैक दिखाई देने लग जाता है। क्यों यार? तूफानी बादलों के अंदर तो सब कुछ ब्लैक ही दिखेगा, कुछ सब कुछ इन्हें दिखना बंद हो जाता है, चारों तरफ बस ब्लैक ही ब्लैक है। ओके, इनका जो प्लेन है वो हवा में इधर उधर घूमने लगता है। यहाँ पे वर्ड यूज किया गया है jumped and twisted. Jumped and twisted का मतलब इधर उधर हवा में बह रहा है अपने आप ही, इनके कंट्रोल में नहीं आ पा रहा ढंग से। ओके, तो ये क्या करते हैं बेसिकली, इनके जितने भी इक्विपमेंट्स हैं ना वो ख़राब हो चुके हैं, वो सब डेड हो चुके हैं। ये अपना कंपास उठा के देखते हैं, कंपास इनका गोल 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 घूम रहा है, इनके बाकी के इक्विपमेंट्स डेड हो चुके हैं। ये पेरिस कंट्रोल में जो है कॉल करने की कोशिश करते हैं, लेकिन इनका रेडियो भी डेड हो चुका है। तो इन्हें समझ नहीं आता अब मैं क्या करूँ, सारे इक्विपमेंट्स ख़राब हो चुके हैं, इन्हें कुछ समझ आ नहीं रहा। तभी यार अचानक से इनकी नज़र पड़ती है अपने पास ही उड़ रहे एक ब्लैक एरोप्लेन पे। अभी जो ब्लैक एरोप्लेन है एक्चुअल में बहुत ज़्यादा स्ट्रेंज होता है, बहुत ज़्यादा। क्यों? क्योंकि उसके जो विंग्स हैं उनके ऊपर लाइट्स नहीं होती। जनरली यार सभी प्लेन्स के विंग्स के ऊपर लाइट्स होती है, लेकिन इस प्लेन के विंग्स पे लाइट नहीं है। और इसका, इस प्लेन का जो पायलट है ना वो इनकी तरफ फेस करके अपना हाथ ऐसे वेव करता है हवा में और बोलता है कि मेरे पीछे आओ, मुझे फॉलो करो। तो वो जो ब्लैक एरोप्लेन है ना उसका पायलट अपने प्लेन को इनके प्लेन के आगे मूव कर देता है। क्यों? ताकि ये जो नरेटर है ईजिली उसे फॉलो कर सके। ओके, अब ये बड़े खुश हो जाते हैं यार अपने साथी को देखकर। आधे घंटे तक ये उसे एक छोटे बच्चे की तरह, आज्ञाकारी बच्चे की तरह फॉलो कर रहे हैं। क्यों कर रहे हैं? क्योंकि यार कोई कम से कम डूब के को, डूबते को तिनके का सहारा, ठीक है, व्हाटएवर। तो ये उसको पीछा करते हैं। अब क्या होता है, आधे घंटे तक उसका पीछा करने के बाद इनके प्लेन में सिर्फ पाँच मिनट और उड़ने का फ्यूल बचता है और ये घबरा सी जाते हैं कि यार फ्यूल खत्म हो रहा है, फ्यूल खत्म हो रहा है। तभी जो ब्लैक एरोप्लेन का पायलट है वो अपने प्लेन को नीचे ले लेता है क्लाउड्स के, और ये उसके पीछे जाते हैं और क्लाउड से बाहर आ जाते हैं। और क्या देखते हैं, दो लाइट्स दिख रही हैं। कैसी लाइट्स है? वो एयरपोर्ट की रनवे की लाइट्स हैं। और ये बड़े खुश हो जाते हैं कि मेरे को रनवे मिल गई। अब ये पीछे मुड़कर अपने ब्लैक एरोप्लेन वाले जो कंपेनियन है उसको thank you कहने के लिए पीछे मुड़ते हैं और देखते हैं यार यहाँ तो कुछ है ही नहीं, कोई भी प्लेन नहीं है, कहाँ गया वो ब्लैक एरोप्लेन। तो ये सबसे पहले तो अपना प्लेन लैंड करते हैं एयरपोर्ट पे और वहाँ से पैदल जो है कंट्रोल टावर तक जाते हैं। बेसिकली ना ये बहुत ज़्यादा लेजी हैं और ये बहुत ज़्यादा मतलब कि पैदल जाने में भी आलस करते हैं, लेकिन अभी ये पैदल जाने में बिल्कुल भी दुखी नहीं है। क्यों? क्योंकि यार अभी अभी जान बचा कर आए हैं, ठीक है। और जब पेरिस कंट्रोल टावर में जाकर के, पेरिस नहीं, कंट्रोल टावर में जाकर के जब ये वहाँ पे बैठी लेडी से पूछते हैं कि वो ब्लैक एरोप्लेन कहाँ गया जो मेरे साथ उड़ रहा था, तो वो लेडी ने बहुत ही स्ट्रेंजली देखती है। वो बोलती है कौन सा ब्लैक एरोप्लेन, यहाँ तो कोई भी ब्लैक एरोप्लेन नहीं था, सिर्फ आप ही का एक एरोप्लेन था रेडार पे। तो, तो जो नरेटर है वो बहुत ज़्यादा चौंक जाते हैं, वो सोचते हैं यार फिर वो कौन था जिसने मेरी हेल्प की, वो कौन सा प्लेन था जिसकी विंग्स पर लाइट नहीं थी, वो कौन पायलट था जिसने मुझे उस स्टॉर्मी क्लाउड से बाहर निकाला और अचानक से गायब हो गया। तो यार यहीं पे हमारी स्टोरी एंड हो जाती है और एंड में ये मिस्ट्री छोड़ रखी है कि आखिरकार नरेटर की हेल्प किसने की, वो ब्लैक एरोप्लेन कौन सा था। यार बेसिकली कुछ भी हम इमेजिन कर सकते हैं अपनी क्रिएटिविटी के ऊपर है। मेरे हिसाब से यार इसके दो एंडिंग हो सकती है। या तो हो सकता है कि जो नरेटर है ये सारा सपना देख रहे हो और अभी वो क्या पता फ्रांस में ही बैठे हों, ठीक है, बेड से उठे हों, ठीक है। और दूसरी की एंडिंग हो सकती है कि हो सकता है कि वो Black Aeroplane एक गोस्ट एरोप्लेन हो हो सकता है यार कुछ भी। तो आपकी क्या राय है इस बारे में कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। एवरीथिंग is accepted यार, हमारी क्रिएटिविटी के ऊपर डिपेंड करता है। अब यार फटाफट से इस चैप्टर की हम एन को देख लेते हैं। तो यार देखो यहाँ पर बस ये बता रखा है कि किस तरीके से जो प्ले पायलट है वो इंग्लैंड जा रहे हैं फ्रांस से अपने ओल्ड डकोटा एरोप्लेन में। यहाँ पर मैंने जो इंपॉर्टेंट लाइनों से मार्क किया है I was dreaming of my holiday and looking forward to being with my family ठीक है, ये अपने हॉलीडे का ड्रीम देख रहे हैं और अपनी फैमिली के साथ होना चाहते हैं। ये अपनी फैमिली को बहुत ज़्यादा मिस कर रहे हैं। टाइम देखते हैं तो एक बज के तीस मिनट हो रखे हैं। फिर यहाँ पे ये यहाँ पे ये बताया गया है कि ये पेरिस कंट्रोल टावर को कॉल करते हैं और जिस तरह से पायलट्स बात करते हैं बिल्कुल वैसे बात करते हैं। और फिर ये अपने प्लेन को ट्वेल्व डिग्रीज मूव कर लेते हैं वेस्ट की तरफ और फिर अपने मैप और कॉम्पस को चेक करते हैं, अपने लास्ट फ्यूल टैंक को जो है टर्न ऑन कर लेते हैं। और फिर ये देखो I will be on time for breakfast I thought a good big English breakfast. तो यार ये इंग्लिश ब्रेकफास्ट को एक्चुअल में बहुत ज़्यादा मिस कर रहे हैं। ये एक इंपॉर्टेंट पॉइंट है कि नरेटर ने रिस्क क्यों लिया, क्योंकि वो ब्रेकफास्ट को, इंग्लिश ब्रेकफास्ट को और अपनी फैमिली के साथ होना चाहते हैं जल्दी से। अब देखो जब यहाँ पे I saw the cloud storm clouds they were huge. अब ये वो इंसिडेंट है जब उन्हें स्टॉर्मिंग क्लाउड्स मिलते हैं। और यहाँ पर ये मैंने ग्रीन में जो मार्क कर रखा है, I knew I could not fly up and over them and I did not have enough fuel to fly around them to north और साउथ। ठीक है, ऊपर जा नहीं सकते ऊपर से और साइड से जाए, इतना इनके पास फ्यूल नहीं है। तो I ought to go uh, back to Paris, I thought, but I wanted to get home, I wanted the, uh, that breakfast, I'll take the risk. इस वजह से रिस्क लेते हैं, वापस तो पेरिस जाएंगे नहीं, अपने घर पहुंचना चाहते हैं जल्दी से जल्दी, इसलिए रिस्क लेकर ये क्लाउड्स में चले जाते हैं। फिर यहाँ पर देखो यार ये बता रखा है कि what happened inside the clouds, किस तरीके से जो है सब कुछ ब्लैक हो जाता है suddenly. Inside the clouds everything was suddenly black, it was impossible to see anything outside the aeroplane. The old aeroplane jumped and twisted in the air. I looked at the compass, I couldn't believe my eyes, the compass was turning around. ठीक है, ये सब यही बता रखा है। अब यार यहाँ पर in the black cloud, black clouds quite near me I saw another plane, it had no lights on its wings. अब ये वो इंसिडेंट है जब इन्हें ब्लैक एरोप्लेन दिख जाता है क्लाउड्स में अपने साथ उड़ता हुआ। अब ये देखो यहाँ पर ये मैंने, यहाँ पर ये मैंने मार्क कर रखा है how he help, किस तरह से ब्लैक एरोप्लेन के पायलट ने नरेटर की हेल्प की। तो यहाँ पर बस ये बता रखा है कि वो अपने प्लेन को जो है नरेटर के प्लेन के आगे ले लेते हैं ताकि वो ईजिली उनको फॉलो कर सके। और यहाँ पर बस यही बता रखा है कि वो जाकर जो है कंट्रोल टावर में लेडी से पूछते हैं कि वो एरोप्लेन कहाँ गया, जब वो एरोप्लेन गायब हो जाता है ब्लैक एरोप्लेन। और ये जो ग्रीन में मैंने मार्क कर रखा है ये लेडी का रिप्लाई है, another aeroplane up there in the storm, no Other aeroplanes were flying tonight, yours was the only I could see on the radar. ये लेडी बोल देती है कि और कोई एरोप्लेन तो था ही नहीं, कौन सा ब्लैक एरोप्लेन। तो इस तरीके से यार स्टोरी एंड हो जाती है। स्टोरी के राइटर थे यार फ्रेडरिक फॉर्सिथ और यार बहुत इंटरेस्टिंग स्टोरी है, सिंपल सी स्टोरी है, I hope कि समझ में आ गई होगी। इसके इंपॉर्टेंट क्वेश्चन एंड आंसर्स और नोट्स आपको नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएंगे, वहां से आप उन्हें देख सकते हो। तब तक।